किसानों की नाराज़गी दूर करने के लिए केंद्र सरकार की टीम पहुँची है नासिक। हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। हमारे चैनल पे सभी किसान भाइयों का स्वागत है। किसान भाइयों, नासिक में केंद्र सरकार की टीम पहुँच चुकी है। किसान भाइयों का गुस्सा जो आक्रोश था, उनको शांत करने के लिए केंद्र सरकार के कुछ अफसर पहुँच चुके हैं और वहाँ जाके किसान भाइयों से बात करेंगे कि प्याज में जो काफ़ी गिरावट आई है और प्याज में क्या तेज़ी बनी रहेगी या नहीं रहेगी तो किसान भाई और केंद्र सरकार के अफसरों के बीच में बैठक होगी और वहाँ कितने टन की उत्पाद अभी बाकी है और अभी होनी है, इस साल प्याज में कितनी टन के हिसाब से नासिक में प्याज पैदा हुआ है, उसका मुआवजा लेने के लिए पहुँच गए हैं। केंद्र सरकार की टीम वहाँ पहुँच चुकी है और दो तीन टीम बना के पूरे नासिक में जाकर मुआवजा लेंगे। तो किसानों की नाराज़गी को दूर करने के लिए केंद्र सरकार क्या कुछ फैसला अच्छे सुनाएगी किसान भाइयों के हक में और वहाँ जाके कई किसान भाइयों के जो काफ़ी पैदावार मात्रा में प्याज पैदा करते हैं, उनसे बातचीत करेंगे, मीटिंग करेंगे और मीटिंग में जानेंगे कि प्याज की क्या क्वालिटी है, प्याज की क्या आवत है, उसके बारे में केंद्र सरकार जल्द ही फैसला सुनाएगी और किसान भाइयों के हित में जो निर्यात को लेकर केंद्र सरकार से किसान भाई बार बार मांग कर रहे थे, उसके बारे में भी किसान भाइयों के बीच में और केंद्र सरकार के बीच में बैठक होगा और उसमें भी जो मीटिंग में ये उनका जो प्रश्न है, जो उनका जवाब है, जो उनका सवाल है, सारे केंद्र सरकार के अफसर दूर करेंगे कि प्याज को निर्यात लेकर दोबारा सरकार चालू करेगी कि या नहीं करेगी। और नासिक में भारी बारिश की वजह से जो काफ़ी प्याज में खराबी आई है और काफ़ी टन के हिसाब से इस साल प्याज कम होने की संभावना है। अगर सरकार इस पे कुछ रोक नहीं लगाती है तो प्याज काफ़ी तेज़ी देखने को मिलेगा। सुनने में आया है कि भारत सरकार अफ़गानिस्तान से भी प्याज मंगाने की सोच रहा है। अगर अफ़गानिस्तान से प्याज आना शुरू हो गया, वहाँ से निर्यात भारत में आएगा तो प्याज को लेकर काफ़ी गिरावट देखने को मिलेगी। फ़िलहाल जनता को तो फ़ायदा होगा, लेकिन जो हमारे किसान भाई हैं, उनके फ़सलों में काफ़ी रोक लग जाएगा और काफ़ी गिरावट देखने को मिलेगी। फ़िलहाल दोस्तों, जो केंद्र सरकार की टीम है, नासिक पहुँच चुकी है और नासिक में जाके क्या कुछ गुल खिलाती है तो किसान भाइयों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक।